Hello friends, welcome to Rising Scholars tutorial. आज मैं आपको Successive Differentiation का इंटीग्रेशन फॉर्म बताने वाला हूँ। इनडिटर्मिनेट फॉर्म का मतलब क्या होता है, जिसका सॉल्यूशन इन्फिनिटी में आता है। जैसे कि अगर आप बोला जाए 0 को मल्टीप्लाई कीजिए इन्फिनिटी के साथ तो क्या आंसर आएगा, हमें पता नहीं, वो भी कुछ इन्फिनिटी आएगा। 0 बाय 0 क्या होता है उसका भी हमें आंसर नहीं पता, इन्फिनिटी होता है। तो इन्फिनिटी बाय इन्फिनिटी क्या होता है उसका भी आंसर हमें नहीं पता, उसका भी इन्फिनिटी आता है। तो ये सब जैसे इन्फिनिटी मिलता है उस फॉर्म को क्या बोलते हैं हम, इनडिटर्मिनेट फॉर्म। इस तरह से बहुत सारे फॉर्म हैं। तो चलिए इनडिटर्मिनेट फॉर्म का type 1 का मैं आपके सामने एक एग्जांपल लेता हूँ और उसे सॉल्व करते हुए मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ कैसे इनडिटर्मिनेट Successive Differentiation का देखिए इनडिटर्मिनेट फॉर्म का type 1 किस तरह से सॉल्व करते हैं और उसे मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। देखिए ये आपके सामने क्या है, एग्जाम्पल है। ये हमारा इंटीग्रेशन है जिसका लिमिट क्या है, x tends to 1 है। तो अगर हम x की जगह पे 1 सब्सटीट्यूट करते हैं, क्या ये इनडिटर्मिनेट फॉर्म में है कि नहीं, सबसे पहले हम वो चेक करेंगे। अगर ये इनडिटर्मिनेट फॉर्म में रहेगा तभी हम इसे आगे सॉल्व करेंगे। तो चलिए देखते हैं पहले बात। यहाँ पे अगर x की जगह पे 1 डालता हूँ, 1 रेज टू 1 क्या होता है, 1, 1 माइनस 1 क्या आ जाएगा, 0। ऊपर 0 मिल रहा है, लेकिन ज़रूरी थोड़ी ना अगर ऊपर 0 मिल रहा है तो नीचे भी 0 ही मिल रहा होगा। तो नीचे भी चेक करते हैं, तो 1 1 माइनस 0 क्या होता है, ये 0 हो गया, लेकिन माइनस लॉग क्या है, x है। x की जगह पे अगर 1 डालता हूँ तो लॉग 1 का वैल्यू क्या मिलता है हमें, 0। तो ये क्या हो गया, 1 माइनस 1 माइनस 0, 1 देखिए प्लस 1 माइनस 1 0, 0 माइनस 0 हमें क्या मिलेगा, 0 मिलेगा। और 0 बाय 0 फॉर्म को क्या बोलते हैं हम, इनडिटर्मिनेट फॉर्म बोलते हैं, क्योंकि इसका हमें सॉल्यूशन पता नहीं रहता है। तो इसके बाद इसे हम आगे क्या कैसे सॉल्व करेंगे इनडिटर्मिनेट फॉर्म के सम को। हम आपने सीईटी के एग्ज़ाम के लिए अगर आपने प्रिपरेशन किया होगा तो उसमें आपको क्या सिखाया जाता है, एल हॉस्पिटल। एल हॉस्पिटल कैसे अप्लाई करते हैं। तो एल हॉस्पिटल क्या काम करता है, सबसे पहले आपका न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को एक टाइम डिफ्रेंशिएट करना है। कब तक डिफ्रेंशिएट करना है, एक बार अगर डिफ्रेंशिएट किए तो उसका सॉल्यूशन देखना है, चेक करना है ये 0 बाय 0 फॉर्म में है क्या। अगर 0 बाय 0 फॉर्म में अगर मिल रहा है तो एक बार और डिफ्रेंशिएट करो, फिर से अगर फिर से 0 मिल रहा है तो एक बार और आप डिफ्रेंशिएट करो। इस तरह से ये सॉल्व किया जाता है। तो चलिए मैं सॉल्व करते हुए आपको बताता हूँ। तो क्या काम करते हैं, 0 बाय 0 में है तो क्या काम करते हैं, अप्लाई करते हैं, अप्लाइंग एल L'Hospital rule. L'Hospital rule को अप्लाई करते हैं तो क्या आ जाएगा, हम लोग डिफ्रेंशिएट करेंगे। डिफ्रेंशिएट क्या करेंगे, न्यूमरेटर को और डिनोमिनेटर को। न्यूमरेटर क्या है हमारा, x raise to x, x raise to x का डिफ्रेंशिएट, आप डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या मिलेगा answer, x raise to x bracket में 1 माइनस 1 प्लस log x। 1 का डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो क्या मिलेगा, 1 मिलेगा। 1 का x का डिफ्रेंशिएशन करेंगे 1, 1 का अगर डिफ्रेंशिएशन करते हैं तो 0, 0 लिखने की ज़रूरत नहीं है। log x को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या मिलेगा, 1 अपॉन x मिलेगा। लेकिन आप बोलेंगे, सोच रहे होंगे कि मैंने ये डायरेक्ट कैसे लिख दिया, इसका डिफ्रेंशिएशन याद है क्या मुझे? हाँ मुझे याद है, मैंने क्योंकि ऐसे सम के मैंने बार बार सॉल्व किया है। तो x raise to x का differentiation x raise to x bracket में 1 प्लस log x होता है। मैं कैसे आता है मैं आपको बताता हूँ। चलिए इसे हम सपोज करते हैं, ये हमारा क्या है, i है, i equals to x raise to x। Both side हमें क्या ले लेना है, log लेना है। दोनों तरफ अगर log लेंगे तो क्या हो जाएगा, log I x log x, दोनों तरफ log ले लिया, taking log on both side, log लिया है, डिफ्रेंशिएट अभी तक नहीं किया है। इसे चलिए डिफ्रेंशिएट करते हैं, किसके रिस्पेक्ट में, x के रिस्पेक्ट में, क्योंकि हमें कहाँ किसके रिस्पेक्ट में यहाँ पे डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं, न्यूमरेटर का फिर उसके बाद डिनोमिनेटर का, x के रिस्पेक्ट में ना। तो यहाँ पे भी हम क्या काम करते हैं, इसे x के रिस्पेक्ट में इसे डिफ्रेंशिएट करते हैं। डिफ्रेंशिएशन करेंगे इसे x के रिस्पेक्ट में, 1 अपॉन क्या मिल जाएगा आपको, 1 अपॉन मिल जाएगा i, लेकिन ये x नहीं है तो आपको क्या मिलेगा, di by d x, ये भी रह जाएगा। तो क्या हो गया, ये आपको अगेन आ जाता है di by d x, क्योंकि ये i है x नहीं है, लेकिन फिर भी क्या हुआ, लेकिन i तो है, i का डिफ्रेंशिएशन क्या मिल जाएगा हमें, log i का 1 अपॉन आई मिल जाएगा। x का डिफ्रेंशिएशन करेंगे, चलिए u into we का फॉर्मूला लगाते हैं, u into v, v का क्या काम करेंगे, डिफ्रेंशिएट करते हैं, u log v, u differentiation of v plus v differentiation of u। तो इसका डिफ्रेंशिएशन log x का डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो x मिलेगा, 1 अपॉन x मिलेगा। log x into देखिए u differentiation of v plus v differentiation of u, x का डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो 1 मिलेगा, और 1 को लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि 1 मल्टीप्लाई हमेशा ही रहता है। ये कैंसिल हो गया, आपको क्या मिला, 1 प्लस log x मिला। आई यहाँ पे देखिए डिवाइड हो रहा है, वहाँ पे जाएगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, d I by d x, ये जाएगा वहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाएगा, यहाँ पे मल्टीप्लाई होगा तो क्या जाएगा, आई क्या है हमारा, आई है x raise to x, तो यहाँ पे आ जाएगा x raise to x, x raise to x multiply by 1 plus log x। देखिए यही हमारा मिल गया। इसी तरह से हम इसे सॉल्व करते हैं। तो चलिए हमारा एल हॉस्पिटल अप्लाई तो कर दिया एक बार, अभी फिर से चेक करेंगे एल हॉस्पिटल लगाने की फिर से ज़रूरत है क्या, देखते हैं। यहाँ पे x raise to x, देखिए अगर 1 डालते हैं तो 1 रेज टू 1 क्या मिलता है, 1 मिलता है, तो ये फ़र्क नहीं पड़ता, ये 1 ही है। 1 प्लस लॉग क्या है यहाँ पे x है, लॉग x का वैल्यू क्या मिलता है हमें, लॉग x की जगह पे 1 डालते हैं तो लॉग 1 का वैल्यू क्या मिलता है हमें, लॉग 1 का वैल्यू 0 मिलता है, तो ये 0 हो गया, ये पॉजिटिव 1 है और यहाँ पे -1 है, तो 1 माइनस 1 क्या मिलता है यहाँ पे 0। चलिए ये हमारा न्यूमरेटर में 0 मिल रहा है, डिनोमिनेटर में भी चेक करते हैं 0 मिल रहा है क्या, तो देखिए ये पहले से 1 है, 1 माइनस 1 अपॉन एक्स है, x की जगह पे 1 सब्सटीट्यूट करेंगे तो 1 अपॉन 1 मिल जाएगा, 1 माइनस 1 क्या मिलता है, 0 मिलता है। तो हमें क्या काम करना पड़ेगा, फिर से एल हॉस्पिटल रूल अप्लाई करना पड़ेगा। चलिए अप्लाई करते हैं, Applying L Hospital rule, L Hospital rule को अप्लाई करते हैं। एल हॉस्पिटल रूल क्या बोलता है कि आप न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को डिफरेंशिएट कर सकते हैं। कब कर सकते हैं, अगर वो इनडिटर्मिनेंस फॉर्म में रहेगा, मतलब 0 बाई 0 फॉर्म में है, तो ये 0 बाई 0 फॉर्म में है, तो चलिए इसे हम क्या काम करते हैं, डिफरेंशिएट करते हैं न्यूमरेटर को और डिनोमिनेटर को। X raise to x का डिफरेंशिएशन करेंगे, जैसे देखिए u into we होता है, इसी तरह से हम क्या काम करेंगे इसका, या तो फिर आप क्या काम कर सकते हैं, पहले अंदर मल्टीप्लाई कर दे फिर u into we करेंगे आप चाहे तो, या तो फिर u into we का डिफ्रेंशिएट करें, u into v, v का डिफ्रेंशिएट करते हैं, u integration of v, u differentiation of v plus v differentiation of u। चलिए u को ऐसे ही रखते हैं, v को डिफ्रेंशिएट करते हैं। इसे डिफ्रेंशिएट किसके रिस्पेक्ट में करना है, x के। 1 को अगर डिफ्रेंशिएट x के रिस्पेक्ट में करते हैं तो क्या मिलता है, 0। log x को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या मिलेगा, 1 अपॉन x। यहाँ पे क्या मिल गया, 1 upon x। U differentiation of v हो गया, प्लस v को अभी ऐसे ही रखते हैं, अभी u को डिफ्रेंशिएट करते हैं, 1 प्लस log x। इसका differentiation x raise to x का डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो क्या मिलेगा, x raise to x मिलेगा, इंटू यही मिलेगा हमें, x raise to x का डिफ्रेंशिएशन ही ये मिला है ना। देखिए x raise to x को डिफ्रेंशिएट किए तो हमें ये मिला है, तो यही अगर हम यहाँ पे लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, x square, x raise to x, यहाँ पे क्या है 1 प्लस log x, तो यहाँ पे एक और आ जाएगा 1 प्लस log x।
1 का डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो क्या मिलेगा हमें, 0 मिलेगा, इसलिए लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है। चलिए 1 का डिफ्रेंशिएशन करते हैं तो क्या मिलता है हमें, 0 मिलता है। 0 लिखते हैं क्या, नहीं लिखते हैं। -1 अपॉन एक्स का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, -1 अपॉन एक्स स्क्वायर डिफ्रेंशिएशन होता है। आपको ये डिफ्रेंशिएशन माइनस में है ना, तो क्या आ जाएगा, प्लस में आ जाता है। अगर आपको ये पता करना है कैसे होता है तो देखिए ये 1 अपॉन एक्स है, इसे ऊपर लेकर गए तो क्या हो जाएगा, x raise to -1, और डिफ्रेंशिएशन का फॉर्मूला लगाते हैं -1 raise to -1 -1 हो जाएगा ना, -1 x raise to -2 हो जाता है। -2 को नीचे लाएंगे तो क्या हो जाएगा, -1 रेज टू एक्स स्क्वायर हो जाता है। करेंगे तो -1 है, पहले से एक और माइनस था, minus minus plus plus 1 upon x square. ऐसे शॉर्ट शॉर्ट आपको फॉर्मूले याद रखने चाहिए, इससे आपको क्या हेल्पफुल रहेगा आपको आगे सॉल्व करने के लिए। तो देखिए हम लोग ने क्या काम किया, डिफ्रेंशिएट कर दिया है। अभी चेक करते हैं फिर से ये 0 बाई 0 फॉर्म में है क्या, अगर है तो आगे करना पड़ेगा, अगर नहीं है तो हम डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन से सॉल्व कर सकते हैं, कंप्लीट हमारा आंसर हो जाएगा। तो x की जगह पे क्या सब्स्टिट्यूट करते हैं, 1 सब्स्टिट्यूट करते हैं। 1 रेज टू 1 क्या मिलता है हमें, 1 मिलता है। 1 अपॉन 1 क्या मिलता है, 1, 1 इंटू 1 1, फर्क नहीं पड़ता। यहाँ पे क्या मिल गया हमें, 1 1। चलिए लिखते चलते हैं, यहाँ पे क्या हो गया, 1 मिल गया है, प्लस देखिए x की जगह पे 1, 1 पहले से यहाँ पे है तो ये क्या रहेगा, 1। log x क्या है, log 1, log x की जगह पे अगर 1, x की जगह पे 1 डालते हैं तो log 1 हो जाएगा। log 1 का वैल्यू क्या आता है, 1 0 मिलता है, log 1 का वैल्यू 0 मिलता है, तो 1 प्लस 0 1 होता है। x raise to x का वैल्यू क्या मिलता है, 1 रेज टू 1 का वैल्यू क्या मिलता है, 1। फिर इसी तरह से इसका भी वही हो जाएगा, 1 प्लस 0 तो वही हो जाएगा। और डिनोमिनेटर में देखिए x की जगह पे 1 डालते हैं तो 1 का 1 अपॉन 1 का स्क्वायर 1 ही मिलेगा। देखिए आगे सॉल्व करते हैं इसे। देखिए ये 0 बाई 0, यहाँ पे नीचे 0 है क्या, देखते हैं आगे क्या मिलता है। ये 1 इंटू 1 इंटू 1 मिल रहा है, 1 प्लस 1 अपॉन 1 मीन्स 2 अपॉन 1 मिल रहा है। तो देख रहे हैं ये 0 बाई 0 नहीं है, नहीं रहता है तो हम क्या काम करते हैं, लिमिट में अगर 0 बाई 0 नहीं रहता है तो हम क्या काम करते हैं, जो हमारा x tends to रहता है वही हम क्या काम करते हैं, जहाँ पे x x है वहाँ पे हम उसका वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर देते हैं। सब्स्टिट्यूट अगर हम करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, 2 अपॉन 1 मिलेगा। हम सब्स्टिट्यूशन अगर करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, 2 अपॉन 1 मिलेगा। तो ये हमारा क्या हो गया, कंप्लीट सॉल्यूशन हो गया। इसी तरीके से आपको एल हॉस्पिटल इनडिटर्मिनेंस फॉर्म के सम को सॉल्व करना है। Thank you. Please इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। इसी तरह से आपको जब भी आपको इनडिटर्मिनेंस फॉर्म को मिलेगा तो इस तरह से सॉल्व करना है। और मैं आपको अलग अलग टाइप्स के इनडिटर्मिनेंस फॉर्म के सारे टाइप्स के मैं आपको सम कराते रहूँगा। Thank you. और अगर आपको कोई और डाउट रहा, अगर और कोई चैप्टर से रिलेटेड, अगर इसी applied mathematics में अगर आपको कोई भी डाउट रहा तो आप क्या काम कर सकते हैं, नीचे आप ज़रूर और नीचे लिख के आप कमेंट सेक्शन में लिख के मुझे सेंड कर सकते हैं, मैं आपको उसका सॉल्यूशन भेजने की कोशिश करूँगा वीडियो बना के। Thank you.